हाय गाइस, आप लोग का बहुत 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 स्वागत है यूट्यूब चैनल वापस एक नया वीडियो लेकर चुके हैं, जिसमें आज हम वापस एक बार बात करेंगे अपने Lords Mobile के नए इवेंट के बारे में। तो यार देखो, अभी तुम लोगों के इवेंट बोर्ड पे एक नया इवेंट दिख रहा होगा, special event flip to win big. अपन इसके बारे में आज बात करेंगे और काफ़ी सारे लोगों को मेरे पास कुछ इस टाइप के क्वेश्चंस आ रहे थे, तो उसका भी आंसर तुम लोगों को इसी वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। अब देखो यार, इस ये इवेंट जो है, ये अगर तुम लोगों को ऊपर ऊपर से देखने में एफ टू पी लग रहा है तो बिल्कुल सही लग रहा है, ये सिर्फ ऊपर ऊपर से देखने में ही एफ टू पी है। बाकी अगर इसको अंदर से देखा जाए तो ये mainly P to P event है। ये हम लोगों को चूना लगाने की एक नई टेक्निक है, ठीक है। ये मेनली यार देखो, आजकल जो आई जी जी इवेंट ला रहा है ना, मेनली ये पी टू पी ला रहा है, बट हाँ वो ऊपर ऊपर से देखने में एफ टू पी जरूर लगते हैं, ठीक है। अब मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ वो तुम लोगों को अभी थोड़ी देर में पता चल जाएगा, ठीक है। पहले तो यार देखो, अगर इसके तुम लोग रूल्स पढ़ चुके हो या फिर पढ़ोगे तो तुम लोगों को वैसे ही पता चल जाएगा मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। देखो अभी अगर तुम लोग देखो, लेफ्ट हैंड साइड में टोटल चार टास्क दिए हुए हैं और राइट हैंड साइड में टोटल पाँच कार्ड हैं अपन को जो फ्लिप करने हैं, ठीक है। तो अगर तुम इससे अंदाज़ा लगाओ तो तुम समझ सकते हो थोड़ा बहुत कि अपन को जो एक कार्ड फ्लिप करना है ना, वो अपन को पी टू पी वे से ही करना है, मतलब कुल मिला के पैक्स खरीद के ही करना पड़ेगा। और अभी कैसे क्या कितने पैक्स खरीदने हैं वो थोड़ी देर में अभी आगे जब वीडियो देखोगे तब पता चल जाएगा। पहले तो यार थोड़ा एक बार रूल्स पे नज़र मार लेते हैं। तो देखो यार, रूल्स अगर तुम लोग एक बार खुद पढ़ लो तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। बाकी मैं बता ही देता हूँ कि इस इवेंट में टोटल पाँच राउंड होंगे। पांच राउंड में हम लोगों को एक कार्ड फ्लिप करने के लिए पाँच, जो राउंड वन होगा उसमें एक कार्ड फ्लिप करने के लिए पाँच पॉइंट लगेंगे, जो राउंड टू होगा उसमें एक कार्ड फ्लिप करने के लिए दस पॉइंट लगेंगे, जो राउंड थ्री होगा उसमें पंद्रह, उसके बाद बीस, उसके बाद पच्चीस, ठीक है। नहीं उसके बाद पच्चीस नहीं, उसके बाद नहीं बीस, या उसके बाद हो सकता है चालीस लगे। हाँ बीस के बाद चालीस लगेंगे, उसके बाद पचास लगेंगे, पच्चीस का कोई सिस्टम नहीं है, ठीक है। राउंड वन में पाँच, राउंड टू में दस, राउंड थ्री में बीस, उसके बाद चालीस, उसके बाद पचास, ठीक है। इस हिसाब से पॉइंट्स लगेंगे। नेक्स्ट राउंड में अपन को जाने के लिए ग्रैंड प्राइस अपन को कलेक्ट करना नेसेसरी है, मैंडेटरी है। और ग्रैंड प्राइस अपन तभी कलेक्ट कर सकते हैं जब अपन पांचों कार्ड फ्लिप करें, और पांचों कार्ड अपन तभी फ्लिप कर सकते हैं जब अपन कोई एक पैक खरीदे, वो भी डिफरेंट अमाउंट का, क्योंकि टोटल अपने पास चार टास्क दिए गए गए हैं जो कि अपन एफ टू पी वे से कर सकते हैं, बट पैक खरीदने वाला अपन सिर्फ पी टू पी से ही कर सकते हैं, पी टू पी वे से ही कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो यार, पहले तो अपन टास्क वगैरह सही से कंप्लीट कर लेते हैं, ताकि देखो यार इस वीडियो में मैं टास्क कंप्लीट करते हुए इसलिए चल रहा हूँ जाकि ताकि ज़्यादा क्लियरिटी हो पाए, ज़्यादा सही से तुम लोगों को समझ में आ पाए कि क्या है इस इवेंट में पूरे, क्योंकि काफ़ी सारे लोग मेरे को ये भी पूछ चुके हैं कि इस इवेंट में कैसे क्या करना है, ठीक है, इवेंट वगैरह मतलब कैसे कंप्लीट करना है ये वाला इवेंट, ठीक है। तो देखो यार, पहले तो तुम लोग को प्राइसेस वगैरह क्लेम कर, मतलब वो प्राइसेस वगैरह क्लेम करने के लिए तुम लोग पहले तो ये एक्सेप्ट वगैरह कर लो, ठीक है। जब हमने एक्सेप्ट कर लिया, जैसे कि अगर तुमने थोड़ी देर पहले देखा हो, पहले मैंने चारों टास्क वगैरह एक्सेप्ट किए हैं, उसके बाद मैंने एक एक करके टास्क स्टार्ट किया है करना, ठीक है। तो अच्छा एक बात और, यहाँ पे जैसे कि एक टास्क था एनर्जी यूज़ करने वाला। तो एनर्जी यूज़ करने का मतलब ये नहीं था कि इसमें जो पहले से तुम्हारे पास एनर्जी है वो यूज़ करो, उसका मतलब ये था कि तुम अपने बैग से बीस हज़ार एनर्जी यूज़ करो, जैसे कि अभी मैंने किया है। तो ये वाला टास्क माना जाएगा, मतलब ये वाली एनर्जी उस टास्क के लिए वैलिड है, जो इसके पहले मैंने वो किया है वो वैलिड नहीं है, वरना फिर मेरे को शौक नहीं है अपनी एनर्जी वेस्ट करने का, ठीक है। अब देखो एक बात और, एक बात क्या है, अभी तुम अब मतलब जैसे कि जैसे ही हमने अभी टास्क किया उसके बाद अपन तुरंत चले जाएंगे अगर यहाँ पे देखने, तो तुरंत वो इतने जल्दी आ, इनका अच्छा, इतना अच्छा इनका सिस्टम है नहीं, भले ये लोग हम लोगों से बढ़िया पैसा चूस रहे हैं, लेकिन इनका इतना अच्छा सिस्टम नहीं है कि हम लोग यहाँ पे टास्क करें वहाँ पे ये लोग तुम्हारी एंट्री दिखा दे कि हाँ तुमने ये टास्क कर दिया। हाँ कुछ बार दिखा भी देंगे, हो सकता है कभी कभार एक दो मिनट लेट हो, तो उसमें आराम से अपन को वेट करना है, उसके बाद जाके वो दिखा देगा, कुल मिला के दिखा देगा, थोड़ा एक दो मिनट वेट कर लेना। जैसे कि तो मैंने अभी एनर्जी वाला टास्क किया था, उसके बाद मैंने वहाँ पे देखा जाके, तो अभी वो दिखा रहा है कि हम लोगों ने कंप्लीट नहीं किया, बट अभी मैं जाके देखूंगा तो वो दिखा देगा कि मैंने कंप्लीट कर लिया है। जैसे कि उसके बाद मैं कोई दूसरा टास्क करने लग गया था, मतलब जंप सस्पेंड करने वाला टास्क करने लग गया था, तो फिर दोनों टास्क उसने इकट्ठे ही दिखा दिए। अब देखो यार, जो अपना तीसरा टास्क बचा है वो है अपना माइट बढ़ाने वाला ट्रूप के थ्रू। तो कुल मिला के अगर अपन एक राउंड टी फोर का बना लेंगे तो फिर सौ के माइट बढ़ जाएगी अपनी। तो बस अपन को यही करना है, ट्रूप के थ्रू माइट बढ़ानी थी, वो अपन ने अपन ने ट्रूप्स बना के माइट बढ़ा ली है, ठीक है। तो अगर अभी अपन देखेंगे जाके तो अभी वापस से यहाँ पे दिखा रहा है कि अपन लोगों ने वो कंप्लीट नहीं किया है ये वाला टास्क, तो अपन थोड़ी देर और वेट करेंगे, ठीक है। बस ज़्यादा नहीं यार, मुश्किल से तीस सेकंड या पंद्रह सेकंड या एक मिनट, एक मिनट से ज़्यादा वेट नहीं करना, ठीक है। तो बस अपन थोड़ी देर और वेट कर लेंगे। अब देखो यार यहाँ पे दिखाने लग गया, लग रहा है कि हम लोगों ने कंप्लीट कर दिया है। तो देखो यार लगभग चारों अपन क्लेम कर चुके हैं, ठीक है। तो अभी अपन अब एक एक करके अपन वो कर लेते हैं, क्या कर लेते हैं, कार्ड फ्लिप कर लेते हैं। तो पहली बार अपन ने जब कार्ड फ्लिप किया तो किस्मत बेकार है, दूसरी बार में थोड़ी सी सही मान सकते हैं, तीसरी बार में भी बेकार मान लेते हैं, और चौथी बार में थोड़ी सी सही मान सकते हैं। अब देखो जो लास्ट वाला अपने पास बचा है वो वाला कुल मिला के अपन पैक्स परचेज करके कर सकते हैं। एक डॉलर्स खर्च करने में लगभग मतलब zero point nine nine dollar खर्च करने में एक पॉइंट, मतलब एक डॉलर खर्च करने पे एक पॉइंट, दो डॉलर खर्च करने पे दो, तीन डॉलर खर्च करने पे तीन, चार डॉलर मतलब पाँच डॉलर खर्च करने पे पाँच पॉइंट। कुल मिला के ये सिस्टम चल रहा है, एक पे एक का सिस्टम चल रहा है। एक dollar is equal to one point. उसके बाद अपन इसको आ, इस वाले उसको कलेक्ट कर सकते हैं। अब देखो अगर तुम लोग सोच रहे हो कि चलो ठीक है सस्ते में निपट जाएगा, अब देखो राउंड फोर के जो प्राइजेज है ना वो ये ये हैं अपने प्राइजेज जो तुम्हें थोड़ी देर पहले दिख रहे थे, और उसके बाद जो सबसे नीचे लिखे हुए हैं जैसे जिसमें ये है आ, पर्पल, आ, पर्पल क्रिम्सन और अपने आर्कटिक टोम्स और ये सारी चेस्ट, एक्स्ट्राऑर्डिनरी चेस्ट वगैरह, ये सब जो है ये सब ग्रैंड प्राइजेज में आते हैं।
राउंड वन का ग्रैंड प्राइज़ है अपना आर्कटिक टोम, राउंड टू का ग्रैंड प्राइज़ ये है, राउंड थ्री का अपना क्रिम्सन है, राउंड फोर का एक्स्ट्राऑर्डिनरी चेस्ट है, उसके बाद ये ये एस्ट्रालाइट चेस्ट है, ये ये है, ठीक है। ये सारे ग्रैंड प्राइजेज आते हैं। ग्रैंड प्राइजेज अपन तभी कलेक्ट कर सकते हैं जब अपन ने सारे कार्ड फ्लिप किए हों, और एक कार्ड फ्लिप करने के लिए अपन को, हाँ वही है, मतलब राउंड वन में पाँच डॉलर चाहिए होंगे। अब देखो ऐसा भी नहीं है कि अपना हर राउंड में पाँच डॉलर से ही काम हो जाए, ऐसी बात नहीं है। अपन को राउंड टू में दस पॉइंट एक कार्ड फ्लिप करने के लिए चाहिए, तो राउंड टू में अपन को दस डॉलर के लगभग खर्च करना रहेगा। राउंड थ्री में पंद्रह के लगभग, क्यों नहीं, हाँ पंद्रह के लगभग मान लेते हैं, हाँ मान क्या लेते हैं, मतलब लिखा हुआ है उसमें प्रॉपर, तो वो तुम अपने हिसाब से पढ़ के कर सकते हो। कुल मिला के तुम मेरी बात का लॉजिक समझ गए होगे। तो अब बस फाइनली यार एंड किया जाए वीडियो, जो बताना था लगभग मैंने सब बता दिया। मुझे उम्मीद है तुम लोगों को अपने क्वेश्चन का आंसर भी मिल गए होंगे। तो अब बस फाइनली एंड किया जाए वीडियो, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, see you.